नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास श्रृंखला का यह मेरा चौथा लेक्चर है और आज हम पढ़ेंगे प्रकरण 2 निर्गुण धारा के gyanashrayee shakha के कवि kabirdas जी के बारे में। kabirdas जी के बारे में मैं डिटेल जो लेक्चर है उनको एक मेरे दूसरे चैनल पर लेकर आया हूँ। मेरा एक और चैनल है हिंदी चैनल करके, वहां पर जाकर आप जरूर देखें। kabirdas जी के बारे में बहुत ही बेहतरीन वहां पर लेक्चर्स उपलब्ध हैं और आप लोगों को निश्चित रूप से बहुत अच्छा लगेगा। वर्तमान समय में यह माना जाता है कि kabirdas जी निर्गुण धारा के gyanashrayee shakha के प्रतिनिधि कवि हैं, जिन्हें हम संत काव्य धारा के नाम से जानते हैं। अभी यह माना जाता है कि इनका जन्म काशी में 1398 ईस्वी में हुआ था और इनकी मृत्यु 1518 ईस्वी में मगहर में हुई थी। और इनके माता पिता का नाम नीरू और नीमा था और इनके पुत्र और पुत्री का नाम कमाल और कमाली था। रामानंद जी को इनका गुरु माना जाता है, लेकिन एक मुसलमान फकीर शेख तकी को भी इनका गुरु माना जाता है और इनकी मृत्यु हुई थी मगहर में। तो इनके बारे में संक्षिप्त जानकारी हो गई, लेकिन अब हम पढ़ेंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने उनके बारे में क्या लिखा है हिंदी साहित्य के इतिहास में। तो अभी मेरे हिंदी साहित्य इतिहास की जो श्रृंखला चल रही है अभी आगे बहुत लंबी चलेगी और इसमें से अधिकांश प्रश्न आपको किसी भी परीक्षा में देखने को मिल जाएंगे, चाहे आप असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम दे रहे हो किसी भी स्टेट का, राजस्थान, मध्य प्रदेश या फिर और कहीं का, या फिर आप ugc net JRF की तैयारी कर रहे होंगे, या फिर cuet pg exam की तैयारी कर रहे होंगे, या फिर TGT PGT जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का ये मेरा लेक्चर सीरीज आप देख लेते हैं तो आपका बहुत सारा जो है हिस्सा कवर हो जाएगा। ठीक है, तो आप देखते हैं बिंदु और नोट्स क्या है मेरे। kabirdas जी की उत्पत्ति के बारे में क्या कहना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। इनकी उत्पत्ति, उत्पत्ति मतलब जन्म से मतलब है। इनकी उत्पत्ति के संबंध में अनेक प्रकार के प्रवाद प्रचलित हैं, कई प्रकार की बातें प्रचलित हैं। कहते हैं काशी में स्वामी रामानंद का एक भक्त ब्राह्मण था, जिसकी किसी विधवा कन्या को स्वामी जी ने पुत्रवती होने का आशीर्वाद भूल से दे दिया। फल यह हुआ कि उसे एक बालक उत्पन्न हुआ जिसे वह लहर तारा के ताल के पास फेंक आई थी। लहर तारा नाम का एक तालाब था, वहां पर फेंक आई थी पास में। अली या नीरू नाम का जुलाहा उस बालक को अपने घर उठा लाया और पालने लगा। यही बालक आगे चलकर kabirdas हुआ। तो यह उनका कहना है kabirdas जी इतने महान थे कि बहुत सारी बातें उनके बारे में प्रचलित थी। रामानंद जी ने किसी विधवा महिला को आशीर्वाद दे दिया पुत्रवती होने का और उनका एक पुत्र जन्म हुआ। क्योंकि वह विधवा थी तो लोक लाज के भय से क्या किया उसने, काशी में एक लहर तारा नाम का स्थान है, वहां पर तालाब के पास फेंक कर आ गई थी। उसको एक अली या नीरू नाम का एक जुलाहा था, वह उठाकर अपने घर ले आया, है ना, और उसने उनका पालन पोषण किया और यही बालक आगे चलकर kabirdas के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तो इनकी पत्नी का नाम था नीमा, है ना। तो ये kabirdas जी के जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है वो बातें बता रहा हूं मैं आपको यहाँ पर।
इसके बाद kabirdas जी का जन्म काल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार kabir का जन्म काल जेठ सुदी पूर्णिमा सोमवार विक्रम संवत 1456 इन्होंने बताया है, अर्थात 1399 ईस्वी बताया है। लेकिन वर्तमान में विद्वान इसको 1398 मानकर चलते हैं, लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है 1456 संवत। इसमें आप 57 वर्ष घटा देते हैं तब आपको क्या है, ईस्वी सन मिल जाता है। उस समय रामानंद जी बहुत फेमस थे। रामानंद जी जो रामानुजाचार्य की परंपरा में आते थे। रामानंद जी के महात्म्य को सुनकर kabir के हृदय में शिष्य होने की लालसा जगी होगी। उनके मन में लालसा जगी होगी कि मैं इनका शिष्य हो जाता हूं, यह बहुत फेमस है, प्रसिद्ध है। यह उनके महत्व को देखकर ऐसा प्रसिद्ध है कि एक दिन में एक पहर रात रहते ही उस पंचगंगा घाट की सीढ़ियों पर जा पड़े जहां से रामानंद जी स्नान करने के लिए उतरा करते थे। बिल्कुल प्रातः भोर में रामानंद जी स्नान करने के लिए आते थे, तो उन्हीं रास्ते में पंचगंगा घाट था, उसी सीढ़ियों पर जाके सो गए थे वो। स्नान को जाते समय अंधेरे में रामानंद जी का पैर kabir के ऊपर पड़ गया। रामानंद जी बोल उठे, राम राम का, राम राम का। अचानक उनका पैर वो देख नहीं पाए अंधेरे में, उन kabir के ऊपर पैर रख दिया उन्होंने और रामानंद जी बोले राम राम का। kabirdas जी ने इसी को गुरु मंत्र मान लिया और वे अपने को गुरु रामानंद जी का शिष्य कहने लगे। वे साधुओं का सत्संग भी रखते थे और जुलाहे का काम भी करते थे। तो इनके जो माता पिता थे नीरू और नीमा जुलाहा दंपति थे और वे मुसलमान भी थे। तो यहाँ पर ये जुलाहे का काम भी करते थे kabirdas जी। इस प्रकार आप समझ सकते हैं कि रामानंद जी को उन्होंने अपना गुरु मान लिया था। kabir पंथी में मुसलमान भी हैं। kabirdas जी इतने महान आत्मा हुए हैं अपने समय के, इतने महान कवि हुए हैं कि मुसलमानों और हिंदू दोनों में बराबर सम्मान आज भी उनको प्राप्त है। उस समय भी मुसलमान और हिंदू दोनों ही बराबर सम्मान करते थे। तो kabir पंथी में मुसलमान भी हैं। उनका कहना है कि kabir ने प्रसिद्ध सूफी मुसलमान फकीर शेख तकी से दीक्षा ली थी। वे सूफी फकीर को ही kabir का गुरु मानते हैं। तो ये मुसलमान ये मानते हैं कि फकीर शेख तकी, उनके जो मुसलमान सूफी फकीर हैं शेख तकी, ये इनके गुरु थे। तो इस प्रकार इसीलिए जो kabirdas जी की जो शिक्षाएं हैं, जो उसकी उनकी मान्यताएं हैं, उनमें हिंदू और मुसलमान दोनों धर्मों का समागम हुआ है, सम्मेलन है। उस समय रामानंद जी भक्ति का एक अलग उदार मार्ग निकाल रहे थे, जिसमें जाति पाति का भेद और खान पान का आचार दूर कर दिया गया था। अतः इसमें कोई संदेह नहीं कि kabir को राम नाम रामानंद जी से ही प्राप्त हुआ था। kabirdas जी को जो राम नाम, जो नाम स्मरण का जो महत्व उन्होंने बताया है, या राम का नाम है, उनको राम का नाम कहाँ से मिला था? रामानंद जी से मिला था। रामानंद जी भी अपने समय में बहुत क्रांतिकारी व्यक्तित्व रहे होंगे, क्योंकि उन्होंने जो जाति पाति और छुआछूत की जो भावना थी उसको दूर करने का भरसक प्रयास कर रहे थे। और वे यह कहते थे कि सभी लोगों लोग ईश्वर तक पहुंच सकते हैं। तो रामानंद जी भी बहुत क्रांतिकारी और उदार व्यक्तित्व थे अपने समय के। और kabirdas जी को जो राम का नाम है, भगवान नाम का स्मरण का जो नाम है, उनसे किनसे मिला था? रामानंद जी से ही प्राप्त हुआ था। लेकिन पर आगे चलकर kabir के राम रामानंद के राम से भिन्न हो गए थे। kabir के जो राम है रामानंद के राम से भिन्न हो गए, अतः kabir को वैष्णव संप्रदाय के अंतर्गत नहीं ले सकते। वैष्णव संप्रदाय के अंतर्गत भगवान राम को विष्णु भगवान का अवतार माना जाता है। तो जो रामानंद जी के राम थे सगुण साकार रूप थे, लेकिन बाद में जो kabirdas जी के जो राम है वे ब्रह्म के पर्याय हैं। ब्रह्म मतलब ईश्वर, ये निर्गुण और निराकार है। kabirdas जी के जो राम है वे दशरथ के पुत्र नहीं है, राजा दशरथ के पुत्र नहीं है, बल्कि ये निर्गुण निराकार है। kabir ने दूर दूर तक देशाटन किया, हठ योगियों तथा सूफी मुसलमान फकीरों का भी सत्संग किया। हठ योगी से यहाँ मतलब तात्पर्य नाथों से है। तो kabirdas जी दूर दूर तक घूमते रहते थे, घुमक्कड़ संत थे। तो हठ योगी नाथ इत्यादि और सूफी मुसलमान फकीर जो उस समय हुए थे उनका सत्संग उन्होंने किया। अतः उनकी प्रवृत्ति निर्गुण उपासना की ओर दृढ़ हुई, इसलिए इन्हें निर्गुण पंथ का प्रवर्तक माना जाता है। जबकि वास्तव में हिंदुस्तान में जो निर्गुण जो भक्ति धारा है उसकी शुरुआत हुई थी नामदेव जी से, लेकिन उनको प्रवर्तक नहीं माना जाता, बल्कि इनको स्थापित करने का श्रेय जाता है kabirdas जी को। अद्वैतवाद के स्थूल रूप का परिज्ञान उन्हें रामानंद जी के सत्संग से पहले से ही था। वे अद्वैतवाद से पूरी तरह से परिचित थे। शंकराचार्य जी का जो अद्वैतवाद है जिसमें आत्मा और परमात्मा में कोई भेद नहीं किया जाता, यह माना जाता है कि आत्मा और परमात्मा एक ही चीज है। तो इनको रामानंद जी के पहले से इस बारे में पता था अद्वैतवाद क्या होता है। फल यह हुआ कि kabir के राम धनुर्धर साकार राम नहीं रह गए, वे ब्रह्म के पर्याय हुए। तो इस प्रकार kabirdas जी के जो राम है वे दशरथ के पुत्र नहीं है, धनुर्धर राम नहीं है, मर्यादा पुरुषोत्तम राम नहीं है, बल्कि वे ब्रह्म है, ईश्वर के पर्याय है। kabirdas जी पढ़े लिखे नहीं थे, कागज और कलम को उन्होंने हाथ भी नहीं लगाया था, लेकिन सत्संग के माध्यम से उन्होंने जो सुना, सत्संग के माध्यम से उन्हें जो ज्ञान प्राप्त हुआ, जो उन्होंने सुना, उसका ही संकलन उसके शिष्य धर्मदास ने kabir बीजक के नाम से किया। बीजक के नाम से, या फिर kabir बीजक भी कहते हैं इसे। इसमें तीन भाग हैं, ताकि, सबद और रमैनी। आइए हम देखते हैं भगवान राम, इनके जो राम है वो कैसे हैं? ब्रह्म के पर्याय है मतलब ईश्वर के पर्याय हैं, लेकिन ये निर्गुण निराकार हैं। दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना। मतलब इन्होंने ये निर्गुण निराकार ब्रह्म के उपासक हैं, ये दशरथ के पुत्र राम के उपासक नहीं है। इस प्रकार जो ब्रह्म हिंदुओं की विचार पद्धति में ज्ञान मार्ग का एक निरूपण था, उसी को kabir सूफियों के ढर्रे पर उपासना का ही विषय नहीं, प्रेम का भी विषय बनाया और उसकी प्राप्ति के लिए हठ योगियों की साधना का मार्ग का समर्थन किया। हिंदुओं के लिए जो उस समय जो राम थे वे मर्यादा पुरुषोत्तम राम थे, वो ज्ञान मार्ग का निरूपण करते थे, उनका अनुपालन करते थे। लेकिन kabirdas जी ने जो ब्रह्म को किसका पर्याय बना? सूफियों के ढर्रे पर उपासना का विषय नहीं बनाया। मतलब जो सूफी कवि उस समय हुआ करते थे, वे ईश्वर को क्या अपना प्रेमी या पति मानकर उनकी उपासना करते थे। भावनात्मक रहस्यवाद था। भावनात्मक रहस्यवाद के अंतर्गत क्या होता है? जो ईश्वर है उसके प्रति प्रणय निवेदन किया जाता है। आत्मा को माना जाता है प्रियतमा, प्रेमिका, और ईश्वर को माना जाता है प्रेमी या फिर प्रीतम। तो इसको इन्होंने अपने प्रेम का विषय बनाया और उसकी प्राप्ति के लिए हठ योगियों की साधना मार्ग का समर्थन किया। मतलब इनकी जो भावनात्मक रहस्यवाद है सूफियों से प्रेरित है, और जो साधनात्मक रहस्यवाद है, जो साधना का पथ है जिसमें हम कुंडली जागरण इत्यादि की बात करते हैं, तो हठ योगियों की साधना का समर्पण उन्होंने किया। औंधा कुआ इत्यादि जो बोलते हैं वो। तो kabir ने भारतीय ब्रह्मवाद के साथ सूफियों के भावात्मक रहस्यवाद कहां कहां से क्या लिया इन्होंने? भारतीय ब्रह्मवाद लिया, ब्रह्म की जो अवधारणा है, ईश्वर की अवधारणा है, भारतीय ब्रह्मवाद। सूफियों का भावात्मक रहस्यवाद, सूफियों का भावात्मक रहस्यवाद वही है जिसमें वे ईश्वर को प्रीतम या पति या प्रेमी मानते हैं, और जो आत्मा है उसको क्या मानते हैं? प्रेमिका मानते हैं। हठ योगियों के साधनात्मक रहस्यवाद, हठ योगी जो उस समय हुआ करते, जो नाथ वगैरह हुआ करते थे, वे क्या साधना करते थे, कुंडली को जागृत करते थे। वैष्णवों से क्या लिया? अहिंसावाद लिया। वैष्णव जो विष्णु भगवान के उपासक थे। तथा प्रपत्तिवाद, प्रपत्तिवाद भी इन्हीं का था। प्रपत्तिवाद भी किनका था? वैष्णवों का कोई सिद्धांत था। इनका मेल करके अपना पंथ खड़ा किया। मतलब इन सबको इन्होंने मिला दिया, सबका समागम और संगम कर दिया, तब इनका निर्गुण पंथ खड़ा हुआ। kabir में ज्ञान मार्गी की जहां तक बातें हैं वे सब हिंदू शास्त्रों की है, जिनका संचय उन्होंने रामानंद जी के उपदेशों से किया है। तो जब वो ज्ञान मार्ग की बात करते हैं, ज्ञान की बात करते हैं, ज्ञान मार्ग की, ये सब कहां से लिया है? हिंदू शास्त्रों से लिया है और रामानंद जी के उपदेशों से लिया है। जो अद्वैतवाद की बात करते हैं, ब्रह्म की जो धारणा है, यह सब कहां से लिए हैं? kabir ने हिंदू शास्त्रों से लिया है। और बाकी बातों का संचय उन्होंने कहां से किया है? उनके जो गुरु थे रामानंद जी, उनसे उन्होंने लिया है बहुत सारा संदेश। कुल मिला के बहुत सारी चीजों को जो भी अच्छा लगा उनको उन्होंने ग्रहण कर लिया। अब इन सब बातों की जब ये चर्चा करते हैं, माया, जीव, ब्रह्म, तत्वमसि, आठ मैथुन, अष्टमैथुन, त्रिकुटी, छह रिपु इत्यादि शब्दों का परिचय उन्हें अध्ययन द्वारा नहीं, सत्संग के द्वारा ही हुआ था। तो ये जो इनमें जो बड़ी बड़ी बातें कहने की जो प्रवृत्ति है kabirdas जी में, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार, इन सब बातों को उन्होंने कहां से लिया है? अध्ययन के द्वारा इनको यह ज्ञान प्राप्त नहीं हुआ, बल्कि सत्संग के द्वारा यह ज्ञान प्राप्त हुआ। क्योंकि kabirdas जी निर्गुण और निरक्षर थे, पढ़े लिखे नहीं थे, कागज कलम को हाथ भी नहीं लगाया था उन्होंने। तो इस प्रकार इन्होंने सत्संग के माध्यम से जो ज्ञान प्राप्त किया उसको ही लोगों को उपदेश दिया। उन्होंने हठ योगियों के साधनात्मक रहस्यवाद के कुछ सांकेतिक शब्दों, हठ योगी जो नाथ वगैरह हुआ करते थे उनसे क्या क्या शब्द लिया, वो साधना किया करते थे।
चंद, सूर, नाद, बिंदु, अमृत, औंधा कुआ इत्यादि को लेकर अद्भुत रूपक बांधे हैं जो सामान्य जनता की बुद्धि पर पूरा आतंक जमाते हैं। तो इन सब बातों को लेकर जब ये अपना दोहा बोलते हैं या फिर जो रूपक का जो प्रयोग करते हैं अलंकार का, तब इससे क्या है, जो निर्गुण, जो उस समय जो जनता थी, साधारण जनता, आम जनता, वो बहुत ज्यादा आतंकित हो जाती है, मतलब प्रभावित हो जाती है उनसे। वैष्णव संप्रदाय से उन्होंने अहिंसा का तत्व ग्रहण किया। जीवों का हिंसा के बहुत विरोध करते थे, जो कि पीछे होने वाले फकीरों को भी मान्य हुआ। बाद में जो सूफी फकीर वगैरह हुए उनका भी कहना था कि हिंसा भाई जायज नहीं है, किसी जीव हत्या करना, हिंसा करना बिल्कुल भी सही नहीं है। तो हिंदू मुसलमान दोनों को यह फटकार लगाते हैं जीव हिंसा के नाम से। ज्ञान मार्ग की बातें kabir ने हिंदू साधु सन्यासियों से ग्रहण की, जिनमें सूफियों के सत्संग से उन्होंने प्रेम तत्व का मिश्रण किया और अपना एक अलग पंथ चलाया। तो ज्ञान मार्ग की जो बातें हैं, जो अद्वैत वेदांत की जो बातें हैं, ये सब उन्होंने कहां से लिया? हिंदू साधु सन्यासियों से ग्रहण किया, हिंदुओं से ग्रहण किया। और मुसलमानों से क्या लिया? क्योंकि जो सूफी फकीर थे अधिकांश मुसलमान ही थे, उनसे उन्होंने प्रेम तत्व का मिश्रण लिया। प्रेम तत्व मतलब रोमांस, ईश्वर के साथ आत्मा और परमात्मा का रोमांस है। और इस प्रकार उन्होंने अपना अलग पंथ चलाया, जिसे हम जानते हैं निर्गुण काव्यधारा के नाम से, और ये उनके प्रवर्तक हैं। तो उन्होंने हिंदू साधु सन्यासियों से क्या लिया? अद्वैत वेदांत और ब्रह्म की अवधारणा इन्होंने लिया हिंदू साधु सन्यासियों से, है ना। ब्रह्म की अवधारणा, अद्वैत वेदांत की अवधारणा कि आत्मा और परमात्मा दोनों एक हैं, ये हिंदू साधु सन्यासियों से लिया। और मुसलमानों से क्या लिया? सूफी फकीरों से लिया इन्होंने रोमांस, रोमांटिक तत्व वहां से लिया, प्रेम तत्व का मिश्रण किया, ईश्वर के प्रति प्रेम। और कैसा प्रेम? आत्मा को प्रेमिका या प्रियतमा मानकर या पत्नी मानकर, और ईश्वर को, परमात्मा को प्रेमी या पति मानकर उनके प्रति प्रेम की भावना का इजहार करना, है ना, व्यक्त करना। अब यह बहुत ही महत्वपूर्ण कथन उन्होंने कहा है। यद्यपि यह माना जाता है कि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं वो kabir के प्रति न्याय नहीं कर पाए, क्योंकि उनके जो रोल मॉडल थे, उनके जो मानक और आदर्श जो कवि थे तुलसीदास जी थे, तो वह ऐसा माना जाता है kabir के प्रति सही ढंग से न्याय नहीं कर पाए, और इसीलिए आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी को kabir करके किताब भी लिखनी पड़ी, अपनी आलोचना की किताब kabir. और इन्होंने kabirdas जी के महत्व को उजागर करने में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका है, क्योंकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने उन्हें पूरी तरह से इग्नोर कर दिया था, ज्यादा महत्व प्रदान नहीं किया था, क्योंकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के प्रिय कवि कौन है? तुलसीदास जी है। तो लेकिन यहाँ पर उन्होंने उनकी तारीफ भी की है कि कितने टैलेंटेड थे। यद्यपि वे पढ़े लिखे न थे, पर उनकी प्रतिभा बड़ी प्रखर थी, जिससे उनके मुंह से बड़ी चुटली और व्यंग्य चमत्कारपूर्ण बातें निकलती थी। उनकी उक्तियों में विरोध और असंभव का चमत्कार लोगों को बहुत आकर्षित करता था, इसलिए इनको उलट बासियां कहा जाता है। यह क्या है, इनकी भाषा को सधुक्कड़ी भाषा या पंचमेल खिचड़ी भाषा कही जाती है। और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने इनकी भाषा को क्या कहा है? kabirdas जी वाणी के भाषा के डिक्टेटर थे, वाणी के डिक्टेटर थे। जिस बात को जैसा कहना चाहे उन्होंने अपनी भाषा से वैसा कहलवा लिया है, या तो प्यार से या फिर दरेरा देकर। तो यह कथन भी प्राय परीक्षा में पूछा जाता है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का।
आप एक बात ध्यान रखिएगा, ये जो मैं पढ़ाता हूं उसमें दोनों का ओपिनियन को साथ लेकर चलता हूं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का क्या मानना है और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का क्या मानना है, क्योंकि दोनों विद्वान है, बहुत विद्वान आचार्य हैं और दोनों की बातों में बहुत ज्यादा विरोधाभास भी दिखाई देता है। तो मेरे जो लेक्चर्स होते हैं बहुत डीपली रिसर्च बेस्ड होते हैं, इसलिए आप ध्यान से सुना करिए और परीक्षाओं में बहुत काम आने वाले हैं। मेरी बातों को आपको ध्यान से सुनना है, ठीक है? क्योंकि ये जो सारी बातें जो मैं आपको बता रहा हूँ ये तो किताब में भी मिल जाएंगी, लेकिन ये जो बातें आपको मैं एडिशनल बताता हूँ आपको क्या है, मुझे आप सुनेंगे तभी उसका फायदा उठा पाएंगे और बाद में देखेंगे कि आपको बहुत फायदा होगा और आपका जो कॉन्सेप्ट है, धारणा है, पूरी तरह से क्लियर हो जाएगी। तो kabirdas जी भले पढ़े लिखे नहीं थे लेकिन बहुत प्रतिभाशाली थे और उनके मुंह से बहुत चुटीली उक्तियां निकलती थी, उलटबांसियों का प्रयोग करते थे जिनका अर्थ उल्टा होता था, कहते उल्टा थे। kabir की वाणी में स्थान स्थान पर भावात्मक रहस्यवाद की जो झलक मिलती है वह सूफियों के सत्संग का प्रसाद है। भावात्मक रहस्यवाद मैं बता चुका हूं। भावात्मक रहस्यवाद उसको बोलते हैं जिसमें आत्मा परमात्मा लौकिक प्रेम के माध्यम से अलौकिक प्रेम को प्राप्त किया जाता है, जिसका प्रयोग सूफी कवि करते थे। लौकिक प्रेम मतलब प्रणय निवेदन, मतलब जो आत्मा है वह परमात्मा के प्रति प्रणय निवेदन करती है, है ना, प्यार का इजहार करती है। तो यहां पर भावात्मक रहस्यवाद में जो आत्मा को प्रेमिका या पत्नी माना जाता है और ईश्वर या परमात्मा को प्रेमी या पति माना जाता है, इसको बोलते हैं भावात्मक रहस्यवाद। और साधनात्मक रहस्यवाद में क्या होता है? साधनात्मक रहस्यवाद में साधना किया जाता है, कुंडलिनी को जागृत किया जाता है। तो ये यहाँ भावात्मक रहस्यवाद इनको कहां से मिलता है? सूफियों से मिलता है। और साधनात्मक रहस्यवाद किससे मिलता है? हठ योगियों से, नाथों से मिलता है। कहीं इन्होंने, तो देखिए सूफी लोग क्या करते हैं, कहीं इन्होंने ब्रह्म को खसम या पति मानकर अन्योक्ति बांधी है और कहीं स्वामी या मालिक, कहीं पर स्वामी या मालिक भी माना जाता है, मतलब परमात्मा को स्वामी या मालिक भी माना जाता है और कहीं पर पति भी माना जाता है। इसे कहा जाता है भावात्मक रहस्यवाद। अनेक प्रकार के रूपक और अन्योक्तियों, ये सब अलंकार हैं। अनेक प्रकार के रूपकों और अन्योक्तियों द्वारा ही इन्होंने ज्ञान की बातें कही, जो नई न होने पर भी वाग वैचित्र के कारण अनपढ़ लोगों को चकित किया करती थी। तो ये कोई नई बात नहीं बताते थे, लेकिन इनका जो कहने का ढंग था, जो स्टाइल था, जो एक्सप्रेशन था, एक्सप्रेस करने का जो तरीका था इनका, किसी भी बात को जो कहने का ढंग था, इससे अनपढ़ लोग तो बहुत ज्यादा चकित हो जाते थे। और इनका प्रभाव वास्तव में जो साधारण जनता पर, जो नीची श्रेणी के उस समय के जो जनता थी, नीची जाति के लोग थे उस समय जो तत्कालीन परिस्थिति में, उन पर इनका बहुत ज्यादा प्रभाव था। जो अनपढ़ लोग थे उन पर बहुत ज्यादा प्रभाव था। लेकिन जो शिक्षित जनता थी, जो ज्यादा पढ़े लिखे लोग थे, संस्कृत साहित्य वगैरह का जिन्होंने अध्ययन किया था, वे kabirdas जी से दूर भी रहते थे। और दूसरा कारण क्या है, बाह्य आडंबर के कारण ये हिंदू और मुसलमान दोनों को फटकार लगाते थे, तो इसलिए इनका बहुत ही क्रांतिकारी कवि थे। और kabirdas जी एक ऐसे कवि हुए हैं जिनकी बातों को हम आज भी अपने जीवन में दोहराते हैं और सुबह की शुरुआत हमारी kabirdas जी के भजन से होती है। इतनी मैच्योर और क्रांतिकारी कवि थे और इनका जो कथन है वह आज भी हमारे जीवन में प्रासंगिक है। तो इतने महान कवि हुए हैं, इतने क्रांतिदर्शी चेतना से युक्त जो कवि हैं, बहुत ही बिरले पैदा होते हैं हजारों वर्षों के इतिहास में।
और kabirdas जी की जो वाणी का संग्रह है, kabirdas जी पढ़े लिखे नहीं थे, इन्होंने कुछ लिखा नहीं है, लेकिन इनकी वाणी का संग्रह, इन्होंने जो उपदेश दिया इसका संग्रह इनके शिष्य धर्मदास ने किया संवत 1521 में, अर्थात 1464 ईस्वी में। जब इनके गुरु की अवस्था 64 वर्ष की हो गई थी तब इन्होंने इनके कथन का संकलन किया वाणी का। लेकिन kabir की वचनावली की सबसे प्राचीन प्रति जिसका पता आप लगाए वह संवत 1561 में लिखी गई थी इनके हिसाब से। और kabirdas जी की वाणी का संग्रह किसके नाम से प्रसिद्ध है? बीजक के नाम से प्रसिद्ध है। kabirdas जी वाणी का संग्रह किसके नाम से प्रसिद्ध है? बीजक के नाम से। और इसके तीन भाग किए गए हैं, रामायणी, सबद और साखी। kabirdas जी के ऊपर तो मैं जो एक मेरा दूसरा चैनल है, हिंदी चैनल है, उसमें मैं बहुत ही बेहतरीन श्रृंखला चला रहा हूँ, बहुत जबरदस्त सीरीज, उसको भी आप जरूर देखें। kabirdas जी के बारे में डिटेल से अगर आपको अध्ययन करना है और ज्यादा जानना चाहते हैं तो, और उन दोनों लेक्चर्स का लिंक मैं नीचे यहाँ पर वीडियो में दे दूंगा। और आपसे अनुरोध है कि उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि वहां पर भी आपको ऐसे बेहतरीन लेक्चर्स देखने को मिलेंगे। अब देखिए, kabirdas जी की जो सांप्रदायिक शिक्षा है और सिद्धांत के उपदेश मुख्यतः साखी के भीतर हैं, जो दोहों में है। साखी किसमें लिखा गया? परीक्षा में आने वाले पूरे प्रश्न है ये। साखी किसमें लिखे गए हैं? दोहों के रूप में लिखे गए हैं। और इसमें kabirdas जी के सांप्रदायिक शिक्षा और सिद्धांत हैं, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। और इसकी भाषा कैसी है? दोहों की भाषा कैसी है? साखी की भाषा कैसी है? सधुक्कड़ी भाषा है। और सधुक्कड़ी भाषा में किसका किसका मेल होता है? राजस्थानी, पंजाबी और खड़ी बोली का मेल होता है सधुक्कड़ी भाषा में। और रामायणी और सबद है। रामायणी और सबद में गाने के पद हैं, इसमें दोहा नहीं है बल्कि गाने के पद हैं जो भजन वगैरह हैं। इनमें जिनमें काव्य की भाषा ब्रज भाषा है और कहीं कहीं पूर्वी बोली का भी व्यवहार है। पूर्वी बोली मतलब उसमें जो अवधि वगैरह का जो प्रयोग होता था। तो यहाँ पर देखिए, इनकी दोनों की भाषा में बहुत अंतर है। सबदी और सबद में गाने के पद हैं और इनकी भाषा क्या है? ब्रज भाषा है, कहीं कहीं पूर्वी बोली का भी व्यवहार है। और अंत में इन्होंने ये सारे जो स्टेटमेंट है प्राय परीक्षा में पूछे जाते हैं। परीक्षा की दृष्टि से आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने kabir के बारे में जो भी कहा है बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे ध्यान से सुनिएगा। इनकी भाषा बहुत परिष्कृत और परिमार्जित न होने पर भी kabir की उक्तियों में कहीं कहीं विलक्षण प्रभाव और चमत्कार है। प्रतिभा उनमें बड़ी प्रखर थी, इसमें संदेह नहीं है। भले ही ऐसा माना जाता है कि इन्होंने उनको वो नहीं दिया, पर्याप्त स्थान प्रदान नहीं किया, महत्व प्रदान नहीं किया आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, लेकिन उनके टैलेंट से, उनकी प्रतिभा के वे भी कायल थे कि हजारों वर्षों के इतिहास में ऐसा प्रतिभाशाली व्यक्तित्व पैदा होना बहुत ही हमारे लिए आश्चर्यजनक है और इतने महान कवि थे kabir. तो निश्चित रूप से आज ये समझ गए होंगे जो भी मैं बातें बताना चाह रहा था आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास से। यदि मेरा लेक्चर आपको अच्छा लग रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, सब्सक्राइब नहीं किए हैं, और मेरे दूसरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।